प्रॉपर्टी को लेकर हर किसी के घर में लड़ाई चलती है, चाहे वो हज़ार करोड़ की हो या फिर एक करोड़ की। आप देखिए, अमिताभ जी अपने डिसीज़न पर जैसे ही अमल हुए तो उनके घर पे भी कलेश हो गया। अमिताभ जी का कहना है कि मेरे तीन हज़ार करोड़ मैं अपने दोनों बच्चों पे डिवाइड करना चाहता हूँ, पंद्रह सौ Abhishek के और पंद्रह सौ श्वेता के। पर ऐसा लगता है इस बात से उनकी बहू कुछ ज़्यादा ही नाराज़ लग रही है और उनके बेटे भी कुछ ज़्यादा खुश नहीं है, क्योंकि उनका मानना था कि अमिताभ जी की जितनी भी प्रॉपर्टी है, इकलौते बेटे होने के नाते Abhishek जी वो पूरा प्रॉपर्टी लेने वाले हैं। पर अचानक से अमिताभ जी का विचार बदल गया और उन्होंने ये सोचा कि मेरे बेटे को भी कुछ हिस्सा मिलना चाहिए, इसीलिए उन्होंने इक्वली डिवाइड करने का सोचा। इस बात से ही उनके घर में कलेश चालू हो गया। वहीं न्यूज़ में ये भी आया है कि अमिताभ जी ने अपनी Bahu Aishwarya को अनफॉलो कर दिया है। इसका मतलब ये है कि अब ये लड़ाई सिर्फ घर में ही नहीं बल्कि सोशल मीडिया पर भी शुरू हो चुकी है। कब तक लोगों से छुपाते हुए फिरेंगे, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि ऐश्वर्या के कुछ ज़्यादा अच्छे रिश्ते नहीं हैं जया बच्चन और अमिताभ जी के साथ, क्योंकि हमेशा ही कुछ ना कुछ बात पे लड़ाई चलती ही रहती है। पर जब से ये न्यूज़ सामने आई है, श्वेता तो कुछ ज़्यादा ही खुश नज़र आ रही है, क्योंकि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उनके पापा आधी प्रॉपर्टी उनको देकर जाएंगे। और वहीं Abhishek ने ये नहीं सोचा था कि उनकी प्रॉपर्टी सडनली ऐसे हाफ हो जाएगी। ऐश्वर्या राय इस पर बहुत ज़्यादा नाराज़ और बहुत ज़्यादा गुस्से में है, क्योंकि ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जा रहा है ऐश्वर्या से कि उनके ससुर जी ने इतना बड़ा डिसीज़न इतने इजीली कैसे ले लिया। उनका मानना था कि हम आपके बेटे बहू है तो हमें ही पूरी प्रॉपर्टी देनी चाहिए, इसीलिए अब तो ऐश्वर्या सास और ससुर के साथ साथ ननद से भी लड़ती हुई नज़र आ रही है, ननद से भी डिस्टेंस बना रही है ताकि आगे कोई बात ना बने। फ़िलहाल Abhishek Bachchan और ऐश्वर्या राय की पूरी पूरी कोशिश है कि प्रॉपर्टी डिवाइड ना हो या फिर उनकी जो वेल बन रही है वो ना बने, क्योंकि अभी से ही अगर डिवाइड हो गया उनके रहते हुए तो बाद में उनके हाथ कुछ नहीं लगेगा। पर देखना यह है कि अमिताभ जी इस पर कितनी होशियारी से काम लेते हैं, अपनी बेटी को कितनी प्रॉपर्टी देकर जाते हैं, ये उनके ऊपर है। आपका क्या विचार है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।